सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज Yes bank के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं कल मुहूर्त ट्रेडिंग में इस शेयर में गैप अप ओपनिंग हुई थी, 1.52% के इस शेयर में तेज़ी देखने को मिली थी। सो आगे क्या करना चाहिए इस स्टॉक में, कैसा स्टॉक है ये फंडामेंटली, ये भी बताएंगे इस वीडियो में। यहाँ पर पहले हम चेक कर लेते हैं प्रीवियसली इसके रिटर्न्स क्या क्या रहे, फिर आगे बताएंगे आपको फंडामेंटली कैसा स्टॉक है ये एंड क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है। तो यहाँ पर देखेंगे आप वन वीक में पॉजिटिव रिटर्न शो हो रहे हैं, टू परसेंट की तेज़ी थी, ज़्यादा खास तो नहीं थी। एंड वन मंथ में आप देख रहे हैं फाइव सिक्स परसेंट की गिरावट रही है। वैसे आजकल मोस्टली स्टॉक में गिरावट ही देखने को मिल रही है। और आप देखेंगे वन ईयर में इसके जो रिटर्न्स हैं ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं, twenty eight twenty nine percent almost. And three year में देखा जाए तो यहाँ पे भी ठीक ठाक रिटर्न से ज़्यादा खास तो नहीं है। फाइव ईयर में लेकिन आप देखेंगे न्यूज़ के चलते यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। ऑल टाइम में भी यहाँ पर कुछ खास तेज़ी इस शेयर में देखने को नहीं मिल रही है, क्योंकि न्यूज़ के चलते इस शेयर में भारी गिरावट हुई थी 2018 के अराउंड। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा इसके प्राइस डाउन आए थे। यहाँ पर अब थोड़ा बहुत ये रिकवरी कर रहा है और आप देखेंगे कंपनी के जो फंडामेंटल्स है इसमें मतलब थोड़ा बहुत इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो नेट प्रॉफिट आप देखेंगे तीन चार क्वार्टर से यहाँ पर जो प्रॉफिट है इनका इंक्रीजिंग फेज में ही नज़र आ रहा है। इस टाइम पे भी अच्छा प्रॉफिट मतलब सही प्रॉफिट जनरेट हुआ है क्वार्टरली बेसिस में भी एंड ईयरली बेसिस में भी ये प्रॉफिट ओवरऑल सही जनरेट हुआ है, जिस कारण इस शेयर में तेज़ी देखने को मिली थी बीच में, जैसे इसके क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस हुए थे। बाकी जो फंडामेंटल्स है अभी तो इम्प्रूवमेंट हो रहा है, ज़्यादा खास तो नहीं है बट ठीक ठाक है। आप देखेंगे F I I D I I के पास भी इसकी होल्डिंग है, ठीक है, और गवर्नमेंट के पास zero point zero one percent stake and public को यहाँ पर thirty four thirty five percent दिया गया है। तो मतलब आप देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ठीक ठाक ही नज़र आ रहा है। एफ आई आई के पास भी वैसे बढ़िया स्टेक है एंड डी आई आई के पास वैसे मेजॉरिटी है थर्टी एट परसेंट, ठीक है। तो ओवरऑल यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी ठीक ठाक ही नज़र आ रहा है। और बैलेंस शीट देखेंगे आप, बैलेंस शीट जो है इसमें रिजर्व्स इनके वैसे इंक्रीज़ तो हो रहे हैं बट इतने इंक्रीज़ नहीं हो रहे हैं जिस हिसाब से यहाँ पे बोरोइंग्स है, बोरोइंग्स उधारी ज़्यादा है कंपेयर टू रिजर्व्स, तो बैलेंस शीट ज़्यादा अच्छी नहीं है। और share holding pattern and quarterly result में इम्प्रूवमेंट नज़र आ रहा है, ठीक ठाक है। तो आप लोग इस स्टॉक को वैसे लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी होल्ड करने का सोच सकते हैं, बट कई लोगों का व्यू मिड टर्म पर्सपेक्टिव से होगा। तो यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात कर लेते हैं। देखेंगे आप इसकी जो क्लोजिंग हुई है ये ट्वेंटी वन रुपीज़ के अराउंड ही हुई है, ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी वन के अराउंड वैसे। तो इसका जो सपोर्ट लेवल है, first support level eighteen point forty five rupees के अराउंड है। तो वेट कीजिए इस स्टॉक में अगर आपके पास ये स्टॉक है। And second support level sixteen rupees के अराउंड रहने वाला है।
आगे टारगेट की बात करें यहाँ पर मिड टर्म परस्पेक्टिव से, सो यहाँ पर अगर ये 23 के अबाव सस्टेन करता है देन आपको यहाँ पर ये वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ मैं आपको, सो ट्वेंटी थ्री रुपीज़ के अबाव अगर सस्टेन करता है सो ट्वेंटी सेवन ट्वेंटी एट के अराउंड ये आपको एक रेजिस्टेंस दिखा सकता है, एक टारगेट दिखा सकता है ट्वेंटी सेवन एंड ट्वेंटी एट के अराउंड। वैसे बेटर रहेगा इस स्टॉक को आप लोग कुछ क्वांटिटी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। ये video only for education purpose से है, कोई बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। बट पेनी स्टॉक अगर चाहें तो आप लोग इस स्टॉक को लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड करने का सोच सकते हैं, क्योंकि काफ़ी अप थे इसके प्राइस जो कि डाउन आए थे न्यूज़ के चलते। एंड थर्टी थ्री के अबाव ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसमें अच्छी रैली देखने को मिलेगी अगर ये थर्टी थ्री रुपीज़ के अबाव सस्टेन करता है मिड टर्म पर्सपेक्टिव से, या लॉन्ग टर्म में अगर थर्टी थ्री के अराउंड जाता है, थर्टी थ्री के अबाव सस्टेन करता है, तब मतलब ज़्यादा अच्छा यहाँ पर इसमें तेज़ी देखने को मिलेगी। वैसे बेटर रहेगा कुछ क्वांटिटी ही आप लोग लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड रखिए, ज़्यादा पैसा भी आप लोग एक ही स्टॉक में मत लगाइए, कुछ ही क्वांटिटी इसकी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से होल्ड रखिए। जिस हिसाब से क्वार्टरली रिजल्ट में भी इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है तो पॉसिबिलिटी है इन फ्यूचर यहाँ पर इस शेयर में कुछ तेज़ी देखने को मिल सकती है। सो आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। Thanks for watching this video.